नरेश एक बहुत ही बढ़िया शिकारी है। वो जब भी शिकार पर जाता है कुछ ना कुछ पकड़कर लेकर आता है, कभी भी खाली हाथ नहीं आता है। उसे ऐसे शिकार करने की प्रेरणा किसी भी हाल में अपने परिवार को भूखे ना रखने की सोच से मिलती है। मैंने सुना है कि जंगल में शेरों के हमले बहुत ज्यादा हो रहे हैं। आप कुछ दिनों के लिए दूसरा काम कर लो नरेश जी।
सरपंच ने आज मुझे एक हिरन को लाकर देने को कहा था। आज ये एक दिन शिकार पर जाता हूँ। हिरन के जो पैसे आएंगे उससे कुछ दिनों का गुजारा आराम से हो जाएगा।
ऐसे कहते हुए नरेश अपनी पत्नी पवित्रा को चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है कहकर शिकार करने के लिए चला जाता है। जंगल में बरबोसा नाम की एक शेरनी नार्निया नाम की एक हिरन का शिकार करने के लिए उसके पीछे भाग रही है, लेकिन बरबोसा का बच्चा उसे परेशान कर रहा था। तभी नरेश की नजर नार्निया पर पड़ती है और वो उसी का शिकार करने की सोचता है।
मुझे थोड़े पैसे ज्यादा मिल जाएंगे जब मैं सरपंच को सुनाऊंगा कि मैंने एक शेर से इस हिरन को छीन कर लाया हूँ।
ऐसे कहते हुए नरेश पहले बरबोसा पर निशाना लगाकर उसे मारता है, लेकिन इस बीच में नार्निया कहीं जाकर छुप जाती है।
अरे रे, ये मैंने क्या कर दिया? वो हिरन तो भाग गया, बेचारा शेर मर गया।
नरेश ऐसे सोच ही रहा था, तभी वहां पर नार्निया का बच्चा आता है। नरेश उसे देखते ही तीर मारकर उसे पकड़कर लेकर चला जाता है। तभी नार्निया वहां पर भागते हुए आती है। वो मेरे बच्चे को लेकर चला गया, कमीना शिकार, छोड़ूंगी नहीं तुझे। तुम्हारा बच्चा तो अब नहीं रहा, लेकिन तुम मेरे बच्चे की माँ बनो प्लीज, और मेरे बच्चे को हर रोज इस दिन के बारे में बताकर बड़ा करना। ऐसे कहते हुए बरबोसा शेरनी मर जाती है और नार्निया हिरन उस बच्चे की माँ बन जाती है और उसे भी बरबोसा नाम देती है और हर रोज उसे वही कहानी सुनाती है। यहाँ पर नरेश सरपंच को शेर की बात बताकर खूब पैसे कमाता है।
अरे वाह, तुम तो सच में कमाल के बहादुर हो नरेश। तुम्हारे इस बहादुरी के किस्से ने मेरी दावत में चार चांद लगा दिया है। मैं अक्सर ऐसे ही काम करते रहता हूँ सरपंच जी, फिर कभी कुछ चाहिए तो बताना मुझे। ऐसे ही बढ़िया शिकार करके लेकर आऊंगा आपके लिए।
अपनी इतनी तारीफ सुनकर नरेश बहुत ज्यादा लालची हो जाता है और बहुत ज्यादा मशहूर भी हो जाता है। इसलिए वो सिर्फ बड़े लोगों के लिए ही शिकार करता है और हर शिकार उसी तरह से करके खूब पैसे कमाने लगता है। ऐसे वहां पर तुम्हारी माँ मर गई और वो शिकारी तुम्हारे छोटे भाई को लेकर भाग गया। तभी मैंने तुम्हारा नाम तुम्हारी असली माँ के नाम पर रखा था।
मुझे याद है और आपका शुक्रिया मुझे हर रोज ये बात याद दिलाने के लिए। मेरा सिर्फ एक ही मकसद है, मरी हुई माँ का बदला लेना और इस माँ को बचाना।
ऐसे बरबोसा शेर बड़ा होकर अपनी मरी माँ का बदले लेने और अपनी हिरन माँ की रक्षा करने के लिए कुछ भी करने को तैयार था। नरेश हमेशा की तरह शिकार करने के लिए आया है। तभी उसे एक शेर और हिरन एक दूसरे के साथ बहुत अच्छे से बर्ताव करते हुए नजर आते हैं। उन्हें देखकर नरेश ऐसे सोचता है,
हर बार एक जैसे शिकार करके और एक ही Kahaniya सुनाकर बोर हो गया हूँ। इस बार अच्छी कहानी बनेगी।
ऐसे कहते हुए नरेश पहले नारनिया हिरन को तीर मारता है और देखता है कि शेर उसे खाता है या नहीं। लेकिन वो शेर अपनी हिरन माँ को मरता हुआ देखकर नरेश के पास भाग कर आता है और उसे मार डालता है। बरबोसा शेर अपनी एक माँ का बदला तो ले लेता है, लेकिन दूसरे माँ को बचा नहीं पाता है। नरेश ने बहुत पैसे कमाए थे। उन पैसों से उसका परिवार बाकी की जिंदगी आराम से गुजार सकता है। मूर्खुलपुर नाम के गांव के पास में एक छोटा सा जंगल है। उस जंगल में बंदरों के कुछ परिवार रहते हैं। उनमें से एक है जग्गू। सारे बंदर जग्गू को मामा मामा कहकर बुलाते हैं।
क्या बात है बंदर मामा, आप बहुत खुश लग रहे हो। कुछ ही दिनों में मेरी शादी है, इसलिए मैं खुश हूँ। अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। बहुत दिनों बाद इस जंगल में खुशियां मनाने का मौका आया है। बंदर मामा की शादी धूमधाम से होनी चाहिए।
ऐसे कहते हुए सारे बंदर जग्गू बंदर की शादी की तैयारियों में लग जाते हैं और शादी की तैयारियों के लिए उन्हें जो सामान चाहिए वो तो सिर्फ मुरखुलपुर में ही मिल सकता है, क्योंकि दूसरे गांव बहुत दूर है। इसलिए जंगल के सारे बंदर बंदरों वाली हरकतें करते हुए मुरखुलपुर की दुकानों से सामान चुराते हैं और भाग जाते हैं। जब दुकानदार उन्हें देखते हैं तो मारने के लिए पीछे पड़ते हैं।
अरे बाप रे, बंदर आ गए! भगाओ इन्हें कोई मेरी दुकान से। ए, उश, श, ए, जा यहाँ से।
अरे ओ हरिया भैया, किधर भगा रहे हो बंदरों को? ये मेरी तरफ आ रहे हैं। ऐसे लल्ली और हरिया एक दूसरे से उलझ जाते हैं और वो बंदर सामान लेकर जंगल में भाग जाते हैं। ऐसे हर रोज एक एक सामान चुरा कर भागने लगते हैं बंदर। उनकी इन हरकतों से परेशान होकर हरिया उन्हें पकड़ने का जाल बिछाता है।
बस करो दोस्तों, और कितनी तैयारियां करोगे मेरी शादी की? वैसे भी अभी दो दिन बचे हुए हैं शादी को, थक जाओगे, आराम कर लो। आज आखिरी दिन है बंदर मामा, क्यों ना तुम भी हमारे साथ चलो, बहुत मजा आती है ये काम करने में।
ऐसे कहते हुए जग्गू बंदर के मना करने के बावजूद भी दूसरे बंदर उसे मना कर लेकर जाता है और दुकान से सामान उठाकर भागते वक्त जग्गू बंदर हरिया के जाल में फंस जाता है। ये बात बाकी बंदरों को घर पहुंचने के बाद पता चलती है।
अबे जग्गू मामा कहाँ है? अब तक तो हमारे साथ ही था ना। दूल्हे का तो पता नहीं, लेकिन वो देख दूल्हे का अम्मा आ रही है। तू बस इनसे बचा ले भाई, हम जग्गू मामा को ढूंढ लेंगे।
अबे ओ चचूदारो, कहाँ है मेरे राजा बेटा? सुना है तुम दोनों उसकी शादी की खूब तैयारियां कर रहे हो। बहुत अच्छा काम कर रहे हो, लगे रहो।
जग्गू मामा बाहर गया है मम्मी जी, थोड़ी देर में आ जाएंगे।
ऐसे कहते हुए दोनों बंदर वहां से निकल लेते हैं और जग्गू को ढूंढने के लिए जाते हैं। तभी दोनों बंदर हरिया से लल्ली को बात करते हुए देखते हैं।
देख रही हो लल्ली, मैं एक ही बार में पूरे गांव की समस्या दूरी कर दी। मैं उन बंदरों के सरदार को ही अगवा कर लिया है।
गांव की समस्या तो खत्म हो गई है, लेकिन तुम्हारी समस्या शुरू हो गई है हरिया। बंदर बहुत शातिर होते हैं। अगर उन्हें पता चला कि उनका सरदार तुम्हारे घर में है, वो बदला लेने जरूर आएंगे। वो बात सुनकर हरिया घर पहुंचने से पहले दोनों बंदर उसके घर पहुंचकर जग्गू बंदर को छुड़ा लेते हैं और उसके घर के कुछ सामान उठाकर बाकी का सामान तोड़कर वहां से भाग जाते हैं। वो देखकर हरिया गुस्सा हो जाता है और वो सब इतने सारे सामान का क्या कर रहे हैं देखने के लिए जंगल में जाता है। वहां पर बंदरों को इंसानों की तरह शादी करते हुए देखकर हैरान हो जाता है। अबे ओए चच्चूदारो, वो इंसान पेड़ के पीछे से ऐसे क्यों देख रहा है? उसे कुछ खाने के लिए देकर भगा दो। ऐसे जग्गू मामा की शादी धूमधाम से होती है और हरिया उनकी दावत में खाना खाकर जाता है और सब अच्छे से हो जाता है।